तो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है अक्षत तिवारी और आप लोग देख रहे हो YouTube channel A K online point. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ट्रिपल सी और बीसीसी कोर्स के डिफरेंट के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमने बहुत पहले कंप्यूटर की एक सीरीज स्टार्ट की थी लॉकडाउन के दौरान। वहाँ पर हमने आपको बताया था कि आइए कैरियर को और बेहतर बनाते हैं, तो वहाँ पर मैंने कंप्यूटर कोर्सेज के बारे में आप लोगों को बताया था। यानी कि अगर आप दसवीं और बारहवीं के बाद कंप्यूटर में आपका इंटरेस्ट है या फिर पहले से ही आपका कंप्यूटर में इंटरेस्ट है और आप कंप्यूटर के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, मैं दसवीं बारहवीं इसलिए कह रहा हूँ कि जो दसवीं बारहवीं करने के बाद ही आप कंप्यूटर के कुछ कोर्सेज हैं आप करते हैं, तो वहाँ पर कौन से बेस्ट कंप्यूटर कोर्स रहेंगे हमने आपको बारे में बताया था कि अगर आपने दसवीं या बारहवीं का पास कर रखा है तो उसके बाद आपको कौन से कंप्यूटर कोर्स चूज करना चाहिए अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए। तो मैंने वहाँ पर आठ से दस वीडियोज़ अपलोड किए थे और बेटर बेटर कोर्सेज के बारे में हमने आपको बताया था। उसकी एक प्लेलिस्ट है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। चैनल पर विजिट करेंगे उसके बाद आपको प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर आपको कंप्यूटर कोर्स के नाम का एक प्लेलिस्ट देखने को मिलेगा। वहाँ पर आप जाओगे तो मैंने सारे कोर्सेज के बारे में एक्सप्लेन कर रखा है, जैसे P D, P G D C A हुआ, ओ लेवल हुआ, ट्रिपल सी हुआ, बी सी सी हुआ। ये जो कोर्सेज आप देख पा रहे हो ना, ट्रिपल सी और बी सी सी, इनके बारे में भी हमने वहाँ पर बताया कि कहाँ से आप कर सकते हो, कितनी फीस लगती है, क्या टाइम ड्यूरेशन होता है इनका और इनका क्या इंपॉर्टेंस होता है, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पर बता रखी है। तो आप लोग उस प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कीजिएगा, मैं पर्सनली आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ, उसको जरूर देखिएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि मैं बीसीसी और ट्रिपल सी के बारे में यहाँ पे डिफरेंट बताऊंगा कि बीसीसी कोर्स और ट्रिपल सी में क्या अंतर है, क्योंकि बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। दोनों तीन तीन महीने के कोर्स होते हैं, दोनों का टाइम ड्यूरेशन थ्री मंथ होता है। तो इस वजह से कैंडिडेट ये सोचते रहते हैं, आप लोग ये सोचते रहते हो, विद्यार्थी ये सोचते रहते हैं कि मैं बीसीसी कर लूँ या ट्रिपल सी कर लूँ, दोनों तो सेम सेम है। तो ऐसा करके आप कौन सा चूज कर लेते हो। आज के बाद जो वीडियो देखोगे तो आप बेटर ही चूज करने की कोशिश कीजिएगा, यानी कि कौन सा किस टाइम पे आपको किस सिचुएशन में आपको कौन सा बेटर कोर्स यहाँ पर बीसीसी और ट्रिपल सी में से चूज करना है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। Different between basic computer and triple C का आपका ये स्टार्ट है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो, सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक चार्ट बना के रखा है इन दोनों के डिफरेंट के बीच का। तो यहाँ पर मैं बीसीसी के बारे में बात करूँगा। सबसे पहले जो बीसीसी कोर्स होता है वो थ्री मंथ का होता है, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन इसका थ्री मंथ होता है और इसकी जो फी रखती है अप्रॉक्स दो हज़ार सात सौ रुपये लगती है, यानी सत्ताईस सौ रुपये। देखिए ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट से आप जैसे करते हैं तो वो इंस्टीट्यूट के ऊपर डिपेंड होता है, हर एक इंस्टीट्यूट अलग अलग चार्जेस ले सकते हैं, ठीक है। और जो ट्रस्टेड इंस्टीट्यूट होते हैं जैसे कि कंप्यूटर पी एम के वाई सी के थ्रू जो चल रहे हैं, या फिर जो एन जी ओ होते हैं जो सी एस सी के थ्रू, या फिर राजीव गांधी कंप्यूटर शिक्षा केंद्र, वो शायद थोड़ा आपसे फीस कम ले सकते हैं। बट जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट होते हैं उन सभी का अपना अलग अलग चार्ज होता है, ठीक है। बट यहाँ का अप्रोक्स फीस इसका सत्ताईस रुपये मान के चलो। अब बात करते हैं आफ्टर टेंथ और ट्वेल्थ के बाद इस कोर्स को कर सकते हो। अवेलेबल ऑल इंस्टीट्यूट, सभी इंस्टीट्यूट में अवेलेबल होता है, ठीक है। बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर आप बीसीसी कोर्स करना चाह रहे हो, ठीक है, अभी तो मैं डिफरेंट बताऊंगा आपको, बट अगर आप करना चाह रहे हो तो आप थोड़ा ये देख लीजिएगा कि जिस इंस्टीट्यूट से आप कर रहे हो वो रजिस्टर्ड है, उसका सर्टिफिकेट मान्य होगा या नहीं होगा, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर इसकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन। देखिए जो ये बीसीसी है आप दसवीं बारहवीं के बाद कर सकते हो, लेकिन इसकी कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं रखी गई है कि आप दसवीं बारहवीं के बाद ही करोगे। नर्सरी का बच्चा भी कर सकता है बीसीसी। कैसे कर सकता है? जैसे मान के चलो आप पहली क्लास में हो और वहाँ पे आप कंप्यूटर का एक सिलेबस लगता है, कंप्यूटर क्या है, एक चैप्टर चलता है, एक सिलेबस लगा दिया जाता है कंप्यूटर का, तो वो बीसीसी में ही आता है, यानी कि इसका कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं रखा गया। पाँचवीं का छठवीं का सभी बच्चे इसको बीसीसी कोर्स कर सकते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं यहाँ पे ट्रिपल सी के बारे में। अब ट्रिपल सी का भी ड्यूरेशन टाइम थ्री मंथ का होता है। फ़ी इसकी पैंतीस सौ रुपये के अप्रॉक्स रखी जाती है, यानी तीन हज़ार पाँच सौ रुपये के अप्रॉक्स इसकी फ़ी होती है। अगर आप इंस्टीट्यूट से कर रहे हो तो इसका भी अलग अलग क्या है कि जो इंस्टीट्यूट से कर रहे हो अलग अलग इंस्टीट्यूट का चार्ज होता है। जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट होते हैं वो कम पैसे लेते हैं और इसका जो अप्रॉक्स फीस है तीन हज़ार पाँच सौ। लेकिन अगर आप डायरेक्ट करते हो इसको, नाइलेट जो एक संस्था है नाइलेट इसको कराती है, अगर आप नाइलेट से डायरेक्ट करते हो तो केवल आपसे पाँच सौ नब्बे रुपये इसका जो चार्ज है नाइलेट जो लेती है वो लेगा। लेकिन अगर आप इंस्टीट्यूट से करते हो तो पाँच सौ नब्बे रुपये तो नाइलेट का चार्ज है। जिस तरह अगर आप बोल सकते हैं कि फॉर्म फी, रजिस्ट्रेशन फी जो होती है वो पाँच सौ नब्बे रुपये होती है। बट इंस्टीट्यूट अपना अलग से जब वो क्लासेस देता है, लाइव क्लासेस लेता है आप लोगों का जो भी प्रैक्टिकल वगैरह कराते हैं तो वो अपना अलग चार्ज ले लेते हैं। आई होप आप समझ रहे होंगे। अब इसकी क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो टेंथ ट्वेल्थ के बाद आप इसको कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? देखिए यहाँ पे होता क्या है कि ट्रिपल सी का जब रजिस्ट्रेशन किया जाता है वहाँ पे आपसे सर्टिफिकेट मांगता है, तो सर्टिफिकेट आप टेंथ या ट्वेल्थ का ही लगाओगे। तो यहाँ पे बात आती है कि टेंथ ट्वेल्थ के बाद ट्रिपल सी कर सकते हो। इससे पहले जो पाँचवीं छठवीं के कैंडिडेट हैं उनके लिए ट्रिपल सी नहीं है। अगर आप टेंथ पास किए हैं, ट्वेल्थ पास किए हैं तभी आप कर सकते हो। यानी कि चाहे आप टेंथ पास किए हैं उसके बाद भी आप गर्मियों की छुट्टियों के दिनों में कर सकते हो, क्योंकि थ्री मंथ का ही टाइम ड्यूरेशन होता है, या फिर ट्वेल्थ पास किए हैं फिर भी आप इसको कर सकते हैं। नाइलेट या नीलेट इसको कराती है। जो नाइलेट एक संस्था है दिल्ली में है, इसको ट्रिपल सी को कराती है, ठीक है, जो कि एक गवर्नमेंट संस्था एक तरह से कही जाती है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे डिफरेंट। अब यहाँ पर आपको डिफरेंट नजर आ रहा होगा, फिर से यहाँ पे आते हैं, ठीक है। अब फिर से यहाँ पे मैंने कुछ डिफरेंट रखे हैं। सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको बीसीसी में पढ़ाया क्या जाता है। तो कंप्यूटर फंडामेंटल, ठीक है, notepad, WordPad, M S paint, ठीक है, एम एस ऑफिस के अंदर जो भी चीज़ें आती हैं। उसके बाद इजी एग्जाम, इसका मेन चीज़ है जो एग्जाम है बीसीसी का वो ईजी होता है। क्यों ईजी होता है? आप जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो वहीं पर आपका एग्जाम लिया जाता है, आपके ही टीचर्स होते हैं, तो आपको अगर कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है तो आप हेल्प ले सकते हो टीचर्स का और आप अपना एग्जाम ईजिली बीसीसी का एग्जाम पास कर सकते हो, ठीक है। या फिर कोई भी चीज़ें आपको नहीं भी आ रही हैं तो आपके ही टीचर होते हैं, वो आपको एग्जाम में क्वालिफाई कर देते हैं, यानी कि फेल नहीं किया जाता है बीसीसी में अगर आप इंस्टीट्यूट से, प्राइवेट इंस्टीट्यूट से कर रहे हो, क्योंकि टीचर्स आपके होते हैं, एग्जाम आपके यहाँ हो रहा है जहाँ पे आपने पढ़ा है, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे आप अच्छे से एग्जाम दे लोगे। और certificate valid only private jobs, जो बीसीसी का सर्टिफिकेट होता है, ठीक है, ये केवल प्राइवेट जॉब में ही वैलिड होता है, ये आप जान लीजिए, प्राइवेट जॉब में ही इसका जो है सर्टिफिकेट वो वैलिड होता है। अब बात करते हैं ट्रिपल सी का। ट्रिपल सी का भी सिलेबस सेम ही होता है, कंप्यूटर फंडामेंटल इसमें भी होता है, नोटपैड, वर्डपैड में ऑफिस ये भी होता है, इसमें सारी चीज़ें होती है। बट इसका जो एग्जाम होता है वो आप ईजिली पास नहीं कर सकते हो, इसका एग्जाम टफ होता है और इसका सेंटर जाता है। मेन चीज़ टफ इसलिए होता है कि ट्रिपल सी का जो एग्जाम होता है उसका सेंटर जाता है और आप अपना सेंटर चूज कर सकते हो। आप अपने सिटी में इसका सेंटर जाएगा, किसी भी इंस्टीट्यूट में जो गवर्नमेंट या ट्रस्टेड होते हैं, जो रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट होते हैं, वहाँ पर आपका सेंटर जाएगा। तो वहाँ पर आपका पता है दूसरी जगह जब सेंटर जाता है तो वो लोग आपका एग्जाम तो यहाँ पर अच्छे से लेते हैं। तो ये चीज़ें हैं कि एग्जाम इसका आप आसानी से पास नहीं करते हो, एग्जाम इसका टफ होता है। और इसका जो सर्टिफिकेट होता है वो गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब दोनों में मांग होती है इस सर्टिफिकेट की। जी हाँ फ्रेंड्स, आप गवर्नमेंट जॉब्स में भी इसका सर्टिफिकेट लगा सकते हो और प्राइवेट में भी इसका सर्टिफिकेट लगा सकते हो, बट बीसीसी का केवल प्राइवेट में लगा सकते हो। अब यहाँ पर आपको ये डिफरेंट देखने को मिल रहा होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है। यहाँ पर अब आते हैं बीसीसी और ट्रिपल सी के बारे में, फिर से मैंने एक डिफरेंट यहाँ पर चार्ट के अकॉर्डिंग में आपको बताऊंगा। जो बीसीसी होता है वो प्राइवेट जॉब्स के लिए होता है, मैंने आपको बताया। अब इससे कौन कौन सी जॉब आपको मिल सकती है, कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब मिल सकती है, डाटा एंट्री आप एंट्री कर सकते हैं आप। सैलरी पैकेज आप देख पा रहे हो दस से पंद्रह हज़ार रुपये होती है एज अ प्राइवेट, अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर बनते हो या कंप्यूटर ऑपरेटर बनते हो तो, ठीक है। मैं कोई ये एग्जैक्ट आपको नहीं बता रहा हूँ, बस मैं आपको यहाँ पर लगभग एक आपको क्या है कि यहाँ पर आंकड़ा बता रहा हूँ कि इन सभी जॉब्स करोगे और इन सभी जॉब्स को करने पर यहाँ पर सैलरी क्या मिल सकती है आपको। अब बात करते हैं ट्रिपल सी की। ट्रिपल सी करने के बाद आप प्राइवेट जॉब्स कर सकते हो, कंप्यूटर ऑपरेटर इसमें भी आप बन सकते हो, डाटा एंट्री ऑपरेटर बन सकते हो, बट इसकी सैलरी भी दस से पंद्रह हज़ार रुपये रखी जाती है, ठीक है। ये प्राइवेट में काम देता है आपका, ट्रिपल सी भी प्राइवेट में काम देता है, सेम चीज़ें यहाँ पर, कोई भी डिफरेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सबसे जो मेन डिफरेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, बीसीसी से आप private jobs and for basic knowledge, ठीक है, प्राइवेट जॉब आप कर सकते हो, आपको बेसिक नॉलेज है। बीसीसी करने के बाद आपको बेसिक नॉलेज हो जाता है। BCC Computer Course का फुल फॉर्म ही होता है बेसिक कम्प्यूटर कोर्स, तो ये बेसिक नॉलेज देता है और आप प्राइवेट कंपनी में आप जाके काम कर सकते हो, ठीक है। सैलरी पैकेज हमने आपको पहले ही बताया है। लेकिन जो यहाँ पर ट्रिपल सी है, ट्रिपल सी यदि आप करते हो तो प्राइवेट में तो आप जॉब कर ही सकते हो, लेकिन उसके अलावा यदि आ, हम आपको बता दें कि बहुत सारी गवर्नमेंट वैकेंसियाँ निकलती हैं जहां पर डायरेक्ट मांग की जाती है कि तीन महीने का ट्रिपल सी का कोर्स होना चाहिए, वो भी नाइलेट या नीलेट के थ्रू जो भी कोर्सेज कराती हैं उनके थ्रू तीन महीने का ट्रिपल सी का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब वो जॉब कौन कौन सी होती है मैं बताता हूँ। क्लर्क का है, बैंक का है, पीओ का है, एसएससी का है, रेलवे के थ्रू बहुत सारी वैकेंसियाँ निकलती हैं, नेपाल की वैकेंसी यूपी में अभी निकल के आने वाली है, ठीक है, आगे फ्यूचर में, तो वहाँ पर ट्रिपल सी का मांग किया जाता है। ऐसे बहुत सारी जो वैकेंसियाँ निकल के आती हैं वहाँ पर ट्रिपल सी का मांग किया जाता है। तो फ्रेंड्स आप गवर्नमेंट वैकेंसीज में भी ट्रिपल सी लगा सकते हो, क्योंकि उन विभागों में ट्रिपल सी अनिवार्य होता है, और ये प्राइवेट में भी लगा सकते हो। सबसे मेन बेनिफिट यहाँ पे ट्रिपल सी का ये होता है। अब हम आपको बता दिया, डिफरेंट आपको बता दिया, अब आप यहाँ पे चूज कर सकते हो कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए स्टार्टिंग में, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, यदि आप बिल्कुल कंप्यूटर के बारे में नॉलेज ही नहीं है, आपके पास कंप्यूटर ही नहीं है, यानी कि जिन कुछ लोगों के पास कंप्यूटर पहले से होता है, लैपटॉप पहले से होता है, उनको कंप्यूटर के बारे में थोड़ा बड़ा नॉलेज होता है, लेकिन जिनके पास कंप्यूटर ही नहीं है उनको खास नॉलेज नहीं होता है कंप्यूटर के बारे में, तो वो क्या करेंगे, किसी भी अपने नज़दीकी इंस्टीट्यूट से जाके अगर कंप्यूटर कोर्स करना चाहते हैं, दसवीं या बारहवीं के बाद सीखना चाहते हैं, तो सबसे पहले मैं उनको रिकमेंड करूँगा कि आप बेसिक कंप्यूटर कोर्स ही कीजिएगा, क्योंकि यदि आप डायरेक्ट ट्रिपल सी करते हो और आपको कंप्यूटर के बारे में बिल्कुल पता ही नहीं है कि सीपीयू क्या है, कंप्यूटर क्या है, ठीक है, तो वहाँ पर आप एग्जाम फेल हो जाओगे एग्जाम में, क्योंकि टफ एग्जाम होता है। अगर आप पहले से बीसीसी कर रखते हो, तीन महीने का कोर्स आप बीसीसी कर लिए इंस्टीट्यूट का, कंप्यूटर के बारे में आप अच्छे से नॉलेज आपको हो गया, उसके बाद आप ट्रिपल सी करते हो तो आप आसानी से ट्रिपल सी का एग्जाम क्रैक कर लोगे और आपको एक गवर्नमेंट सर्टिफिकेट ट्रिपल सी का यहाँ पर मिल जाएगा गवर्नमेंट विभागों में जॉब करने के लिए। तो ये दो डिफरेंट आप बिल्कुल याद रखिएगा। अगर आपके पास कंप्यूटर है, पहले से कुछ नॉलेज है कंप्यूटर के बारे में, तो पेंट वगैरह एम एस ऑफिस में कुछ नॉलेज है आपको, एम एस वगैरह जानते हैं, तब आप डायरेक्ट ट्रिपल सी कर सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें हमने यहाँ पर आपको डिफरेंट बताया। I hope आपको अच्छी लगी हो ये वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ।